नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। जैसे कि आपको पता ही है कि हरियाणा पुलिस CONSTABLE के लिए हमने ये बिल्कुल फ्री बैच की जो स्टार्ट है वो किया हुआ है। इसका जो शुभारंभ था वो एक मार्च से आधुनिक भारत के TOP-500 क्वेश्चन से किया गया था। आधुनिक भारत के TOP-500 क्वेश्चन करवाए जा चुके हैं। हरियाणा पुलिस CONSTABLE के जितने भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जितने सब्जेक्ट दिए गए हैं, जैसे कि history, geography, polity, environment, agriculture, computer science, इन सभी जितने भी सब्जेक्ट हैं इन पर TOP-500 क्वेश्चन करवाएंगे हम। एमसीक्यू प्लस THEORY यहाँ पे डिस्कस की जाती है। अभी हम आधुनिक भारत के इतिहास के TOP-500 क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले प्राचीन भारत के TOP-500 क्वेश्चन और आद-, अ, मध्यकालीन भारत के जो TOP-500 क्वेश्चन हैं वो करवाए जा चुके हैं। तो उन प्लेलिस्ट को आप ज़रूर से ज़रूर जल्दी से जल्दी देख लीजिएगा। काफ़ी सारा फैक्चुअल डाटा वहाँ पे प्रोवाइड किया जा चुका है। अगर आप आरपीएफ के बच्चे हैं या फिर आरपीएफ का अगर आपने फॉर्म भरा है तो आप भी ये वीडियो सीरीज को ज़रूर से ज़रूर अंत तक देखिएगा, क्योंकि जो आरपीएफ का CONSTABLE और SI की वैकेंसी आई है उसमें 4600 पोस्ट आई है। मे बी शायद उसके अंदर जो, अ, जीके जीएस का पोर्शन रखा गया है 50 मार्क्स का रखा गया है। जीके जीएस का पोर्शन काफ़ी ज़्यादा वेटेज हो जाता है 50 मार्क्स का। तो अगर आप 45 प्लस, अ, मार्क्स लेना चाहते हैं आरपीएफ CONSTABLE या फिर SI में, तो इस वीडियो सीरीज को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आपका कोई भी डाउट है, क्वेरी है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं या फिर चैट करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से कनेक्ट करके आप हमसे चैट भी कर सकते हैं। और, अ, जो प्राचीन भारत के इतिहास है या फिर जो मध्यकालीन भारत के इतिहास की प्लेलिस्ट है उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, जिससे आप आसानी से उन वीडियोस को फाइंड आउट कर पाएंगे। आज हम आधुनिक भारत के इतिहास का 16वां भाग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले 15 भाग आ चुके हैं, तो उन 15 भागों को भी आप ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आप पहली बार में ही सिलेक्शन पाना चाहते हैं हरियाणा पुलिस में तो इस वीडियो सीरीज को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज के वीडियो सेशन को। तो ये देख लीजिएगा आधुनिक भारत का इतिहास और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को यहाँ पे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में कहा गया है सुरेंद्र नाथ बनर्जी भारतीय सिविल सेवा के लिए कब उत्तीर्ण हुए थे? तो ये जो सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे ये भारतीय सिविल सेवा यानी कि आईएएस के लिए उत्तीर्ण हुए थे। तो कब उत्तीर्ण हुए थे तो आइए देख लेते हैं। 1866 में हुए थे, 1869 में हुए थे, 1887 में हुए थे या फिर 1861 में हुए थे। जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये 1869 में जो उत्तीर्ण हुए थे, अ, जो ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे ये 1869 में उत्तीर्ण हुए थे। और सिविल सेवा जो आईएएस है ये आज भी एक, अ, जो डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है उनमें आती है और उस टाइम भी, अ, डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम में आती थी। और स्टार्टिंग में जो ये, अ, I P ये जो सिविल सेवा की एग्ज़ाम होता था उस समय ब्रिटिश राज के दौरान, तब ये लंदन में आयोजित की जाती थी परीक्षा और जो भारतीय इसको देने दे, देने देना चाहता था तो उसको लंदन में ही जाना पड़ता था, वहीं इसका एग्ज़ाम होता था। तो काफ़ी इतनी सारी टफ ये बना दी गई थी सिविल सेवा जिससे कि भारतीय इसमें भाग ही ना ले पाए। लेकिन फिर भी कुछ एक भारतीय ऐसे थे जिन्होंने ये कारनामा करके दिखाया था, इतने टफेस्ट एग्ज़ाम को क्लियर किया था जिससे जो ब्रिटिश थे वो भी हैरान हो गए थे। आइए थोड़ा सा जान लेते हैं। जो सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे इनका जन्म 10 नवंबर 1848 को हुआ था और जो इनकी मृत्यु थी 6 अगस्त 1925 को हुई थी। वह भारतीय सेवा मतलब जो ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे भारतीय सिविल सेवा परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले दूसरे भारतीय थे और इन्होंने अपनी मातृभूमि सिलहट में एक पद पर नियुक्त किया गया था। मतलब जो आई जो सिविल सेवा में इन, इन्होंने पास कर ली थी, उसके बाद इन्हें सिलहट में जो नियुक्ति थी वो मिली थी। उसके बाद इनसे थोड़ी छोटी मोटी गलती हो गई थी जिसके बाद इन्हें अपने पद से हटा दिया गया था। खैर जो गलती थी वो तो एक बहाना था, बट ब्रिटिश जो थे वो ये नहीं चाहते थे कि भारत भारतीय या फिर भारतीय भारत का कोई भी जो व्यक्ति है वो सिविल सेवा में आए, क्योंकि सिविल सेवा में आने का ये मतलब था कि जो व्यक्ति ऑब्वियस सी बात है सिविल सेवा सेवा में आएगा उसे पढ़ाई लिखाई इतनी इंपॉर्टेंट होगी या फिर पढ़ाई लिखाई का इतना ज्ञान हो जाएगा, वो समझ सही ये गलत की समझ कर पाएगा, जिससे वो औरों को भी जो जागरूक है वो कर पाएगा। तो इसी वजह से इतनी टफ बना दी गई थी ब्रिटिश ब्रिटिशों के द्वारा कि कोई भी सिविल सेवा पास ना कर पाए। और 1874 में उनसे एक छोटी सी भूल हो गई थी, गलती हो गई थी, जिसके बाद इनको अपने पद से बर्खास्त कर दिया गया था। तो इतनी जानकारी आपको सुरेंद्र नाथ बनर्जी के बारे में होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा गया ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की जो स्थापना है वो कब हुई थी? तो ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की जो स्थापना है वो कब की गई थी? अठारह सौ इक्यावन में की गई थी, 1842 में की गई थी, 1915 में की गई थी या फिर 1925 में की गई थी। तो जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये अट्ठारह सौ इक्यावन में की गई थी। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की जो स्थापना थी वो अठारह सौ इक्यावन में की गई थी। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की जो स्थापना है वो 29 अक्टूबर अठारह सौ इक्यावन को की गई थी। कहाँ की गई थी? कोलकाता में इसकी स्थापना हुई थी और राधाकांत देव इसके जो थे वो पहले अध्यक्ष बने गए थे। तो इसका पहला अध्यक्ष भी आप याद रखिएगा, जो राधाकांत देव थे इसके पहले अध्यक्ष नियुक्त हुए थे। क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा गया है सैयद अमीर अली ने कोलकाता में सेंट्रल मोमडन नेशनल एसोसिएशन की जो स्थापना है वो कब की थी? तो ये सबसे पहले आप ये याद रखिए, जो सेंट्रल मोमडन नेशनल एसोसिएशन थी इसकी स्थापना सैयद अमीर अली के द्वारा कलकत्ता में की गई थी। और कब की गई थी? क्या 1924 में इसकी स्थापना हुई थी, 1861 में हुई थी, 1893 में हुई थी या फिर 1870 में इसकी स्थापना हुई थी? क्वेश्चन नंबर जो थ्री है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
तो ये जो सेंट्रल मोमडन नेशनल एसोसिएशन थी, इसकी स्थापना 1877 में सैयद अमीर अली के द्वारा कोलकाता में की गई थी। क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कहा गया राज नारायण बोस के विचारों से प्रेरित होकर नवगोपाल हिंदू नवगोपाल मित्र ने हिंदू मेले नामक संस्था की स्थापना कब की थी? तो ये याद याद रखिएगा, ये याद रखिएगा सबसे पहले जो हिंदू मेला नामक संस्था थी इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो जो ये राज नारायण बोस थे इनके विचारों से प्रेरित होकर नवगोपाल मित्र ने हिंदू मेला नामक की जो संस्था थी वो की गई थी। कब की थी? अठारह सौ छियानवे में की थी, अठारह सौ सतासठ में की थी, 1936 में की थी या फिर 1915 में की थी। क्वेश्चन नंबर जो फोर है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये जो रा, राम राजनारायण बोस थे इन्हीं के विचारों से प्रेरित होकर नवगोपाल मित्र ने हिंदू मेला की जो स्थापना है वो अठारह सौ सतासठ में की थी। क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आइए थोड़ा सा हम जान लेते हैं इसके बारे में। हिंदू मेला अठारह सौ सतासठ में कोलकाता में शुरू किया गया था। एक राजनीतिक और सांस्कृतिक त्यौहार था यह। इसका प्राथमिक उद्देश्य शहरवासियों के बीच राष्ट्रीय गौरव की जो भावना थी उसको बढ़ावा देना था। जो आयातित ब्रिटिश निर्मित उत्पाद थे, मतलब जब पहले जो कच्चा माल भारत से जो ब्रिटिश थे वो ले जाते थे ट्रेनों पर लाद कर, और वहाँ पर जो लंदन में उस जो सामान था उसको उसका निर्माण किया जाता था और उसी को उसी सब, सब बने सामान को भारत में फिर लाकर बेच दिया बेच दिया जाता था। तो इन्हीं आयातित ब्रिटिश निर्मित उत्पादों की तुलना में स्वदेशी हस्तनिर्मित उत्पादों को बढ़ावा देना भी इसका एक मुख्य वो था कारण था, मतलब एक मुख्य आप लक्ष्य बोल सकते हैं हिंदू मेले का। तो इसकी स्थापना जो हिंदू मेले की नामक संस्था की स्थापना थी अठारह सौ सतासठ में नवगोपाल मित्र के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया है कि British Bengal British Indian society की स्थापना जॉर्ज थॉम्सन की अध्यक्षता में कब हुई थी? तो सबसे पहले आप ये याद रखिएगा जो बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी की स्थापना थी ये इसकी स्थापना कब की गई थी और जो इसके अध्यक्ष थे वो कौन बने थे? तो इसके अध्यक्ष थे जॉर्ज थॉम्सन, इसके अध्यक्ष थे। तो अठारह सौ तिरालीस में इसकी स्थापना हुई थी, अठारह सौ छप्पन में इसकी स्थापना हुई थी, क्या 1921 में इसकी स्थापना हुई थी या फिर 1907 में इसकी स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर जो फिफ्थ है उसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा option number A, Bengal British Indian society की जो स्थापना है इसकी स्थापना अठारह सौ तिरालीस में की गई थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और इसके जो प्रथम अध्यक्ष थे वो बने थे जॉर्ज थॉम्सन। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पर।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना 1885 में किसके द्वारा की गई थी? तो ये बम्बई प्रेसिडेंसी जो एसोसिएशन थी इसकी स्थापना 1885 में की गई थी और कब किसके द्वारा की गई थी? क्या फिरोज शाह मेहता के द्वारा की गई थी, कैटी तैलंग के द्वारा की गई थी, बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा की गई थी, या फिर इन सभी इन सभी के द्वारा की गई थी? क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बम्बई बम्बई प्रेसिडेंसी की जो एसोसिएशन की स्थापना थी वो अठारह में फिरोज शाह मेहता, के टी तैलंग और बदरुद्दीन तैयब इन तीनों के मिलकर इन तीनों ने मिलकर के की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन पर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह में किसके द्वारा की गई थी? काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन है हर एग्जाम का, वनडे एग्जाम्स का, तो आप मान के चलिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना है वो कब की गई थी? अठारह में की गई थी। और किसके द्वारा की गई थी? क्या ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी, बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा की गई थी, सैयद अहमद खान के द्वारा की गई थी, या फिर महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी? क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना थी ये अठारह में ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। आइए थोड़ा सा हम जान लेते हैं इसके बारे में। तो इसके संस्थापक महासचिव जनरल सेक्रेटरी ए ओ ह्यूम, या फिर जिसको इनका पूरा नाम भी आप याद रखिए एल्विन एक्टोयोबिन ह्यूम इनका फुल नाम था, जिन्होंने कलकत्ता में व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्ष नियुक्त किया था। मतलब इनके द्वारा जो प्रथम अध्यक्ष था वो व्योमेश चंद्र बनर्जी को अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। अपने शुरुआती दिनों में कांग्रेस का जो दृष्टिकोण था एक कुलीन वर्ग की संस्था का था। इसे शुरुआती सदस्य मुख्य रूप से बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी से लिए गए थे। तो इतनी जानकारी आपको याद रखनी चाहिए। जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना थी अठारह में की गई थी और जो प्रथम ये किसके द्वारा की गई थी? ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। और जो इनके अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी को इसका प्रथम अध्यक्ष बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन का, माफ़ कीजिएगा, सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर एट पर। क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन बम्बई स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में कब आयोजित किया गया था? तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन था इसकी जो स्थापना थी वो ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी और जो पहला अध्यक्ष था वो किसे बनाया गया था? व्योमेश चंद्र बनर्जी को पहला अध्यक्ष बनाया गया था। उसके बाद आप ये मान के चलिएगा पहला अधिवेशन इसका कब हुआ था? तो 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को हुआ था, 14 जुलाई अठारह सौ छियासी को हुआ था, 5 जनवरी अठारह सौ पिचासी को हुआ था, या फिर 21 अप्रैल अठारह सौ पिचासी को हुआ था। क्वेश्चन नंबर जो 8 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसका जो पहला अधिवेशन था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को आयोजित किया गया था। कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो ये बम्बई में आयोजित किया गया था, गोकुल तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय के अंदर ये आयोजित किया गया था। क्वेश्चन नंबर जो 8 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 9 पर। क्वेश्चन नंबर 9 में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया था? तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आप अभी देखते हैं, स्टार्टिंग में ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम नहीं था। स्टार्टिंग में जो इसकी स्थापना की गई थी वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय संघ, तो ये भारतीय राष्ट्रीय संघ के नाम से स्टार्टिंग की गई थी इसकी। बाद में इसका जो नाम है वो चेंज कर दिया गया था। बाद में इसका भारतीय राष्ट्रीय संघ का जो नाम है वो बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया था। और ये जो किया गया था वो किस अधिवेशन में किया गया था? क्या चौथे अधिवेशन में किया गया था, दूसरे अधिवेशन में किया गया था, तीसरे अधिवेशन में किया गया था, या फिर पहले अधिवेशन में किया गया था? क्वेश्चन नंबर जो 9 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जो क्वेश्चन नंबर 9 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो पहले अधिवेशन में जो इसका नाम है वो बदलकर भारतीय संघ से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 9 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 10 पर। क्वेश्चन नंबर 10 में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कितने प्रतिभा प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो कितने जो व्यक्ति है उन्होंने भाग लिया था पहले अधिवेशन में? 78 लोगों ने भाग लिया था, 72 लोगों ने भाग लिया था, 60 लोगों ने भाग लिया था, या फिर 92 यानी कि 92 लोगों ने भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर जो 10 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये जो कांग्रेस का पहला अधिवेशन था जो कि बम्बई में आयोजित किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, और जो इसकी स्थापना थी अठारह सौ पिचासी में वो ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। इसमें पहले अधिवेशन में कितने लोगों ने भाग लिया था? तो बहत्तर लोगों ने इसने बहत्तर लोगों ने पहले अधिवेशन में भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर टेन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में कहा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता तथा महासचिव कौन बने थे? तो आइए देख लेते हैं, क्या व्योमेश चंद्र बनर्जी और ए ओ ह्यूम बने थे, कार्नवालिस और जॉर्ज बार बार्लो बने थे, जॉर्ज यूले और व्योमेश चंद्र बनर्जी बने थे, या फिर दादा भाई नौरोजी और ए ओ ह्यूम बने थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
जो तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थे इसके पहले अधिवेशन की जो अध्यक्षता थी वो व्योमेश चंद्र बनर्जी के द्वारा की गई थी और जो इसके महासचिव बने थे वो ए ओ ह्यूम बने थे। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में, उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, मतलब वायसराय कौन था? क्या चार्ल्स मेटकॉफ था उस समय भारत का वायसराय, लॉर्ड मिंटो था, विलियम बेंटिंक था या फिर लॉर्ड डफरिन था? तो क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो उस समय जो वायसराय होता था भारत का वो लॉर्ड डफरिन होता था, जब भारत, जब ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना है वो की गई थी अठारह सौ पचासी में। आइए इनके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। एलन ऑक्टिवियन ह्यूम यानी कि ए ओ ह्यूम ने वायसराय लॉर्ड डफरिन की सहमति से बम्बई में पहली बैठक आयोजित की थी और इन्हीं के द्वारा जो कांग्रेस की जो ये जो भारतीय संघ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसकी स्थापना की गई थी। क्योंकि उस समय जब ये स्थापना की गई थी तो ये इन्हीं के जो बंदे थे ब्रिटिश भारत के जो व्यक्ति थे उन्हीं के द्वारा एक सेफ्टी वॉल्व सेफ्टी वॉल्व के को मानकर की गई थी कि आने वाले समय में कभी भी भारत में कोई उग्रवाद नहीं बढ़ सके या फिर लोगों में जागरूक ना फैल सके। इन्हें नहीं पता था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ही इनकी जो जड़ है वो खोदने में लग जाएगी आगे जाके। तो इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम और वायसराय लॉर्ड डफरिन की सहमति से बम्बई में पहली बैठक आयोजित की गई थी। व्योमेश चंद्र इसके पहले अध्यक्ष बनाए गए थे और पहला सत्र जो पहला अधिवेशन था वो दिसंबर अठारह सौ पचासी में आयोजित किया गया था, जिसमें बहत्तर लोगों ने भाग लिया था और जो ये पहला अधिवेशन था बम्बई के संस्कृत कॉलेज में आयोजित किया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और लॉर्ड डफरिन ने यह कह के भी मजाक उड़ाया मजाक उड़ाया था कांग्रेस का कि यह एक छोटा सा समूह है जिसको मैं अपने कार्यकाल में गिरता हुआ देखना चाहता हूं, बट ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है आज तक ये अपने पैरों पर खड़ी हुई है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कोलकाता में हुआ, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो दूसरा अधिवेशन था ये कोलकाता में आयोजित हुआ था। तो आप ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन हुए हैं डायरेक्ट इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अधिवेशन कहाँ पे हुआ और इसकी अध्यक्षता किसने हुई। बट you don't worry, यहाँ पे जितने अधिवेशन करवाए जा रहे हैं इनको तो आप याद करिएगा, लेकिन लास्ट में जैसे आपका एग्जाम आने वाला होगा उस समय में जितने भी ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन होंगे उनकी एक लिस्ट दे दूंगा आपको, एक वीडियो बना के पाँच छः मिनट की वीडियो बनेगी ज़्यादा से ज़्यादा। उसमें किस अधिवे कौन सा अधिवेशन कहाँ हुआ, उसकी अध्यक्षता किसने किसने की और उस अधिवेशन की जो मुख्य मुख्य बातें कौन कौन सी थी वो सारी वीडियो मैं एक आपको आगे से आगे आके दे दूंगा, तो उसकी आप चिंता मत कीजिएगा। अभी जो अब मैं करवा करवा रहा हूँ इसको आप थोड़ा सा फोकस करके ध्यान दीजिएगा। जो आइए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर।
जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन था यह कलकत्ता में आयोजित किया गया था और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? क्या दादा भाई नौरोजी ने की थी, जॉर्ज यूले ने की थी, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी या फिर ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो दूसरे कोलकाता, जो दूसरा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन था इसकी जो अध्यक्षता थी वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी और कोलकाता में यह जो कोलकाता में यह अधिवेशन किया गया था। दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में, दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा सत्र यानी कि दूसरा अधिवेशन 1886 में कोलकाता में आयोजित किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा गया है दादा भाई नौरोजी के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस किस अधिवेशन की जो अध्यक्षता है वो की गई थी? क्या 1886 के अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा, अठारह सौ तिरानवे की अध्यक्षता की थी या फिर 1906 की अध्यक्षता की थी या फिर सभी की अध्यक्षता जो है वो की गई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा? तो जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option number D. Dadabhai Naoroji के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तीन अधिवेशनों की जो अध्यक्षता है वो की गई थी अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छः। तो इन तीनों अधिवेशनों की जो अध्यक्षता है वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष होने का गौरव किसे प्राप्त हुआ था? तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे वो कौन बने थे? क्या बदरुद्दीन तैयब जी बने थे, दादा भाई नौरोजी बने थे, सर विलियम वेडरबर्न बने थे या फिर फिरोज शाह मेहता बने थे? तो जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे वो बदरुद्दीन तैयब जी बने थे। बदरुद्दीन तैयब जी 10 अक्टूबर अठारह सौ चौवा, माफ़ कीजिएगा, जो इनका जन्म की मैं बात कर रहा हूँ, जो बदरुद्दीन तैयब जी का जन्म था वो 10 अक्टूबर 1844 को हुआ था और जो इनकी मृत्यु थी 19 अगस्त 1906 को हुई थी। ब्रिटिश राज के दौरान एक भारतीय वकील, कार्यकर्ता और राजनीतिक ये थे। तैयब जी बॉम्बे उच्च न्यायालय में बैरिस्टर के रूप में प्रैक्टिस कर चुके थे, जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तीसरे अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। तो इतनी जानकारी आपको रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option number A.
क्वेश्चन नंबर 16 को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष कौन था? तो एक यूरोपीय अध्यक्ष भी बने थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, तो उनका नाम पूछा गया है। तो आइए देख लेते हैं, क्या एल्फ्रेड वेब थे, पी आनंद चार्लू थे, जॉर्ज यूले थे या फिर सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। क्वेश्चन नंबर जो 16 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो जो ये पहले निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष थे ये जॉर्ज यूले थे। क्वेश्चन नंबर 16 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 17 पर। क्वेश्चन नंबर 17 में कहा गया कांग्रेस के लिए समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से लंदन में विलियम डिग्बी की अध्यक्षता में British committee of Indian India की स्थापना कब की गई थी? तो ये जो अ, कांग्रेस के समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से लंदन में विलियम डिग्बी की अध्यक्षता में ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया की जो स्थापना है वो की गई थी। कब की गई थी? क्या फरवरी 1876 में की थी, जुलाई अठारह सौ नवासी में की थी, जून अठारह सौ बानवे में की थी या फिर नवंबर 1902 में की गई थी? क्वेश्चन नंबर जो 17 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये जो इसकी स्थापना थी ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया की स्थापना थी जुलाई अठारह सौ नवासी में की गई थी और जो इसके अध्यक्ष हैं वो विलियम डिग्बी को बनाया गया था। जुलाई अठारह सौ नवासी में एक स्थायी समिति की जो स्थापना है वो की गई थी जिसके अध्यक्ष विलियम डिग्बी को बनाया गया था और माफ़ कीजिएगा, जो इसके अध्यक्ष थे विलियम वेडरबर्न और जो इसके सचिव, सचिव थे वो विलियम डिग्बी थे। तो इतनी जानकारी आपको इसके अंदर रखनी है। क्वेश्चन नंबर 17 का जो राइ-, राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 18 पर। क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया शेर ए पंजाब किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को कहा जाता है, बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है, गोपाल कृष्ण गोखले को कहा जाता है या फिर इनमें से किसी को नहीं कहा जाता। क्वेश्चन नंबर 18 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये जो लाला लाजपत राय थे इन्हीं को शेर ए पंजाब कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 19 पर। क्वेश्चन नंबर 19 में कहा गया है वर्ष 1920 में कोलकाता के विशेष अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी या फिर किसके द्वारा की गई थी? तो जो, अ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विशेष अधिवेशन हुआ था वो 1920 में हुआ था और कहाँ पे हुआ था? कोलकाता में यह अधिवेशन विशेष अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? क्या बी आर अंबेडकर ने की थी, दादा भाई नौरोजी ने की थी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने की थी या फिर लाला लाजपत राय ने की थी? क्वेश्चन नंबर जो 19 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जो ये विशेष अधिवेशन किया गया था वर्ष 1920 में कलकत्ता में, इसकी अध्यक्षता लाला लाजपत राय के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन नंबर 19 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी और लाला लाजपत राय को ही शेर ए पंजाब कहा जाता है। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 20 पर।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा गया है होम रूल लीग का गठन कब किया गया था? तो होम रूल लीग का गठन कब किया गया था? 1920 में किया गया था, 1901 में किया गया था, 1916 में किया गया था या फिर 1930 में किया गया था। क्वेश्चन नंबर जो 20 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये जो होम रूल लीग का गठन है ये 1916 में किया गया था। आइए थोड़ा सा जान लेते हैं। सबसे पहले जो होम रूल लीग का गठन है वो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किया गया था। उसके बाद जो ये एनी बेसेंट थी उनके द्वारा जो ये होम रूल लीग है उसका गठन किया गया था। मैं दोनों की डेट्स बता देता हूँ कब कब किस किस ने होम रूल लीग का गठन किया था। बाल गंगाधर तिलक ने जो होम रूल लीग की स्थापना की थी वो अट्ठाईस अप्रैल उन्नीस सौ सोलह को की थी, बेलगांव पुणे में इसकी स्थापना की थी। और जो एनी बेसेंट थी उन्होंने एक अगस्त उन्नीस सौ सोलह को होम रूल लीग की शुरुआत या फिर स्थापना की थी। तो ये दोनों डेट्स आप याद रखिएगा। होम रूल लीग का गठन कब किया गया था? 1916 में किया गया था। पहले बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किया गया था अप्रैल 1916 में। उसके बाद जो अगस्त 1916 आया था उसके बाद जो एनी बेसेंट थी उनके द्वारा स्थापना की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट ऑप्शन हो जाएगा option number C. Next question देख लेते हैं हम, question number twenty one. Twenty one में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो आइए देख लेते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी। क्या एनी बेसेंट बनी थी, सरोजनी नायडू बनी थी, अरुणा आसफ अली बनी थी या फिर बीना दास बनी थी? क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी वन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये जो एनी बेसेंट थी यही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। यहाँ पे देख सकते हैं हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी, तो ये एनी बेसेंट ही बनी थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर आ जाएंगे हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन दिसंबर 1912 में बांकी बिहार में संपन्न हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी जिसमें ए ओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया था? तो ए ओ ह्यूम, तो ये भी याद, याद रखिएगा कि कांग्रेस का पिता किसे कहा जाता है, ए ओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा जाता है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्ताईसवें अधिवेशन जो कि 1912 में बिहार में आयोजित किया गया था, इसी अधिवेशन में ए ओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया था। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो आइए देख लेते हैं। क्या ए आर एन ए मधुलकर ने इसकी अध्यक्षता की थी, बी आर अंबेडकर ने की थी, महात्मा गांधी ने की थी या फिर दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी? क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी टू है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये आर ए एन मधुलकर के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। सत्ताईसवां अधिवेशन जो कि बिहार में आयोजित किया गया था 1912 में, और इसी अधिवेशन में ए ओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में कहा गया कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था जिसे लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है? तो ये अधिवेशन कब कहाँ हुआ था जिसमें कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच समझौता हो गया था और एक बार फिर से जो समझौता हो गया था और इसी को लखनऊ पैक्ट के नाम से जाना जाता है। क्या मद्रास अठारह सौ चौरानवे में हुआ था, नागपुर अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था, 1916 लखनऊ में हुआ था या फिर कलकत्ता अठारह सौ छियानवे में हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर जो 23 है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये जो कांग्रेस का तथा मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ था ये उन्नीस सौ सोलह में हुआ था और लखनऊ में यह आयोजित किया गया था, जिसे लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 24 पर। तो क्वेश्चन नंबर 24 में कहा गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस लखनऊ 1916 की अध्यक्षता किसने की थी? फिरोज शाह मेहता ने की थी, अंबिका चरण मजूमदार ने की थी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने की थी या फिर रमेश चंद्र दत्त ने की थी। क्वेश्चन नंबर 24 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये जो 1916 का अधिवेशन था लखनऊ का, ये काफ़ी काफ़ी मामलों में खास रहा था, क्योंकि एक तो ये जो हिंदू और जो मुस्लिम थे, यहाँ पे ये देख लीजिएगा, कांग्रेस तथा मुस्लिम के बीच में समझौता हो गया था एक बार, एक बार के लिए, कुछ टाइम के लिए, कि भाई इन्होंने कह दिया था कि भाई ठीक है मुस्लिम आ, आ, हिंदुओं के साथ मिल जाएंगे और मिल के काम करेंगे। इसी लखनऊ अधिवेशन 1916 में हुआ था। और एक और ख़ास चीज़ हुई थी इस अधिवेशन में, जो कि उग्र उग्रवादी, माफ़ कीजिएगा उग्रवादी में बोल रहा हूँ, जो कि गरम दल और नरम दल, दो जो दो दल होते थे, नरम दल में जो दादा भाई नौरोजी जैसे व्यक्ति आते थे और जो गरम दल थे उसमें बाल गंगाधर तिलक या फिर जितने भी गरम दल के आदमी थे वो सारी आते थे, उनको निष्कासित कर दिया गया था, यानी कि गरम दल से अलग कर दिया गया था। तो 1916 वाले ही अधिवेशन में एक बार फिर से ये कांग्रेस में मिला लिए गए थे गरम दल को। तो ये इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो आपको याद रखनी चाहिए 1916 के जो अधिवेशन थे इससे रिलेटेड। क्वेश्चन नंबर 24 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज का लास्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 25 को हम देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 25 में कहा गया बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो सबसे पहले आप ये याद रखिएगा ये नारा किसके द्वारा दिया दिया गया था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो बाल गंगाधर तिलक यानी कि बीजी तिलक के द्वारा यह नारा दिया गया था। और किस अधिवेशन में दिया गया था? बनारस 1905 में दिया गया था, लाहौर 1900 में दिया गया था, अहमदाबाद 1902 में दिया गया था या फिर लखनऊ 1916 में दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 25 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो लखनऊ 1916 में ही बाल गंगाधर तिलक के द्वारा नारा दिया गया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। तो ये 25 क्वेश्चन थे। I hope आपको अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहें। यूट्यूब में हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ वहाँ पर बता दिया जाता है। यूट्यूब पर अगर हमें study for public service commission करके फाइंड करेंगे तो हमारा चैनल मिल जाएगा। इंस्टाग्राम या फेसबुक पर हमें कनेक्ट करना चाहते हैं, स्टडी फोर है वन टू थ्री फोर वाला फोर public service commission करके सर्च करेंगे तो हमारा पेज आपके सामने आ जाएगा, वहां से भी आप हमसे कनेक्ट। <coughs> वहाँ से भी आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।